हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप photoshop में फायर टाइप का टेक्स्ट कैसे बनाएंगे। तो ये वीडियो चलिए स्टार्ट करते हैं। और कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सबसे पहले हम आपको यहाँ पे photoshop में आ चुके हैं और आपको यहाँ पे फाइल में आना है। फाइल में एक न्यू फाइल लेना है और यहाँ से हम कोई सा भी एक पेज ले लेते हैं। पेज लेने के बाद आप ओके कर दीजिए। यहाँ पे आपके सामने इस टाइप से पेज आ जाएगा। अब करना क्या है कि सबसे पहले इस जो पेज है आपका, इसको ब्लैक करना है। तो ब्लैक करने के लिए हम यहाँ से आ जाते हैं इस कलर पे और यहाँ से ब्लैक कलर चूज करके इसको ओके कर देंगे और यहाँ का जो ये कलर है इसको वाइट कर लेना एंड ओके। तो बैकग्राउंड कलर ब्लैक और फ्रंट कलर यानी फोरग्राउंड का ये वाइट होना चाहिए। इसको होने के बाद हम इसको मैक्सिमाइज कर लेते हैं। अब हमें जो टेक्स्ट लिखना है इस पर हम टाइप कर लेंगे, बट पहले हम इसका कलर चेंज कर लेते हैं। कलर चेंज करने के लिए आप कंट्रोल के साथ या बैक स्पेस या डिलीट बटन प्रेस करेंगे, ये तुरंत कलर चेंज हो जाएगा। अब इसके बाद आप टेक्स्ट पे आना। अब यहाँ पे जो भी हमें टेक्स्ट टाइप करना है हम टेक्स्ट यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। जैसे ही हमने यहाँ पे नाम लिख लिया, ये हमने नाम टाइप कर लिया। नाम टाइप करने के बाद इसको आप सही कर लीजिए। सही करने के बाद अब यहाँ पे क्या होगा कि आप इसको मूव टूल का यूज करिए और इसकी साइज़ बड़ी कर लीजिए। तो यहाँ से हम इसको रिसाइज कर सकते हैं। तो हमने टेक्स्ट को परफेक्टली तरीके से मान लेते हैं, ये रिसाइज कर लिया। जितना भी आपको साइज वगैरह देना है आप दे सकते हो। अब इसके बाद आप इस पर टिक कर दीजिए। अब यहाँ पे क्या करना है, इसी टेक्स्ट की एक डुप्लीकेट कॉपी के लिए आप कंट्रोल जे प्रेस कर सकते हो, इसका शॉर्ट की। तो हमने यहाँ पे कंट्रोल जे जैसे प्रेस किया, यहाँ पे क्या होगा, उसकी शॉर्ट की या मतलब एक लेयर बन के आ जाएगी। तो इसकी दो सेम लेयर हो चुकी, ये भी है और ये भी है। तो पहले जो कॉपी की है उसको हम यहाँ से हाइड कर देते हैं। अब इसको क्या करना है, ये जो लेयर है इस पे आना, अगर ये सेलेक्ट नहीं होता तो यहाँ पे देखो ऑटो लेयर सिलेक्शन नहीं होगा, इसको टिक कर लेना। और अगर ये बाउंडिंग बॉक्स नहीं आ रहा है, जैसे ये देखो अभी यहाँ से बड़ा छोटा किया जा रहा है, तो ये यहाँ पे अगर इसको हाइड कर दिया जाएगा तो नहीं आएगा। तो यहाँ से भी आप ऑन कर सकते हो। इसके बाद एडिट में आना है। एडिट में आप एक ट्रांसफॉर्म मिलेगा, ट्रांसफॉर्म में आपको रोटेट नाइन्टी सी डब्ल्यू पे क्लिक करना, तो ये टेक्स्ट आपका इस टाइप से रोटेट हो जाएगा। रोटेट होने के बाद आप यहाँ पे आप आना, इसको क्या करना, फिल्टर में, फिल्टर में आना है आपको, यहाँ पे स्टाइलिश ऑप्शंस और यहाँ पे आपको एक मिलेगा विंड। विंड में आने के बाद इसको टेक्स्ट को रजिस्ट्राइज करना, ओके करेगा और इसको कर देना फ्रॉम लेफ्ट, क्योंकि ये बाएं की तरफ हमको चाहिए, और यहाँ से ओके करेंगे तो यहाँ पे देखो एक इफेक्ट इस टाइप से अप्लाई हुआ। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि विंड वाला फिर से अप्लाई करना है हमें, तो कंट्रोल एफ इसका शॉर्ट की आप प्रेस कर सकते हो। तो हम यहाँ से कंट्रोल एफ बटन प्रेस कर देते हैं, जितना आपको इस टाइप का इफेक्ट चाहिए। मान लेते हैं हमें इतना चाहिए था, हमने इसको इतना रखा। फिर इसके बाद अब क्या करेंगे, टेक्स्ट को जैसे नॉर्मल था पहले, फिर ट्रांसफॉर्म पे आएंगे और यहाँ से इस बार रोटेट सी सी डब्ल्यू वाले पे क्लिक करेंगे तो आपका टेक्स्ट इस टाइप से हो जाएगा। अब इसको करना क्या है, यहाँ पे आने के बाद टेक्स्ट को ब्लर कर लेना है। तो यहाँ पे फिल्टर में फिर से हम आएंगे, यहाँ पे एक ब्लर ऑप्शन है, इस पर आप आना, गेसन ब्लर क्लिक करना। अब यहाँ पे आप देख पाएंगे आपको जितना टेक्स्ट ब्लर रिड्यूस करना है यहाँ से आप वहाँ से कर सकते हो। तो हमको जितना करना था हमने उस टाइप से इस टेक्स्ट को रिड्यूस किया एंड ओके कर लिया। अब आप देख सकते हैं कि ये टेक्स्ट इस टाइप से हो चुका है। अब आपको करना क्या है कि एक जो ये बैकग्राउंड है इसकी भी एक कॉपी यहाँ से सेलेक्ट करके नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे, एक इसकी भी कॉपी बन जाएगी। अब कॉपी होने के बाद इन दोनों को क्या करना है, आपको मर्ज करना है। तो आप इस पे आ जाना और लेयर पे यहाँ पे कंट्रोल इसका शॉर्ट की है, हम आपको दिखा देते हैं ऑप्शन में मर्ज डाउन। यहाँ से जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये लेयर मर्ज हो जाएगी। मर्ज होने के बाद अब आपको आना फिर से फ़िल्टर में। फ़िल्टर में आपको एक मिलेगा लिक्विफाई। लिक्विफाई से क्या होगा कि हम इसके पिक्सल को खींच सकेंगे। तो हमें इसके पिक्सल को खींचना है, तो हम पहले इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं कंट्रोल प्लस से, और इस, इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं। और कंट्रोल माइनस करें, ठीक है। अब यहाँ पे आ गए। सबसे पहले आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे जो पहले से टिक रहेगा, और रैप टूल, इसका नाम रैप टूल है, इसको सेलेक्ट कर लेना। अब इससे क्या करेंगे, हम पहले साइज वगैरह देख लेंगे कितनी साइज इस टेक्स्ट की है। तो हमें एक इस टाइप से फायर टाइप का इसको बनाना है, तो हम क्या करेंगे इस टाइप से उसको निकाल देंगे। तो इसमें से आप परफेक्ट टाइप से, ये तो हो नहीं रहा सही तरीके से, वापस आ जाओगे। और अब यहाँ से हम क्या करते हैं, इसकी थोड़ी सी साइज़ छोटा कर लेते हैं, तो हल्का साइज़ छोटा, और यहाँ से आके अपने हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर लेना, प्रेशर साइज़ कम कर लेते हैं। अब क्या करते हैं, हम टेक्स्ट को उस टाइप का एक ऐसा लगेगा कि ये जो टेस्ट है ये फायरिंग यानी जल रहा है ना, तो इसको आपको इस टाइप से आपको बनाना है, ठीक है। इस तरह आप इसको ड्रैग कर लेंगे, साइड साइड से भी कर लेना, जिधर जिधर से आपको लगे कि ये थोड़ा इफेक्टिव टाइप का लग सकता है उस टाइप से आप इसको ड्रैग कर लेना। हमने इसको चारों तरफ से कर लिया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। जो भी जैसे आपको टेस्ट करना है उस टाइप से आप इसको करते हुए चले जाना है। और भी अलग टाइप से आपको लैम्प टाइप का निकालना है तो आप उसको ठीक, ये चीज़ें हमने कर दिया। करने के बाद इसको आप ओके कर लीजिए। ओके करने के बाद आपका टेस्ट इस टाइप से हो जाएगा। अब यहाँ पे होने के बाद आप यहाँ पे आना, एक नीचे ऑप्शन है create new fill adjustment layer, इस पर आप क्लिक करना। यहाँ पे आपको मिलेगा ह्यू सैचुरेशंस का, यहाँ से आप कलर पे आना और यहाँ से हम चूज करेंगे। यहाँ पे पहले कलराइज पे टिक करेंगे तो एक कलर में शो होने लगेगा। जब एक कलर में शो होने लगेगा तो आप इसको थोड़ा सा साइड करके इसको इफेक्ट को सेचुरेशन आप हाई कर लेना फुल वे हंड्रेड परसेंट। ये आप थोड़ा सा अपने एडजस्टमेंट के हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना। होने के बाद इसको आप ओके करना। अब जब ये इतना हमने कर दिया, अब फिर नेक्स्ट आएंगे इसी पे हम न्यू एडजस्ट फिल लेयर के, इस पर फिर क्लिक करेंगे और यहाँ से फिर हम ह्यू को ही रखेंगे। ह्यू के रखने के बाद अब आप कलराइज पे टिक नहीं करेंगे, अब नॉर्मली उसके इफेक्ट को आप देखेंगे। इसको आप देखना कहाँ पे परफेक्ट लग रहा है तो वहाँ पे आप उसको छोड़ देना। सेचुरेशंस आपको जितना रखना है उतना रख लीजिए और इसको जिस हिसाब से आपको करना है वो आप कर लें। नेक्स्ट ओके करना। अभी दो टाइप से हो गया। अब यहाँ पे आना इसके मोड पे, इसको थोड़ा हम जूम कर देते हैं।
हो नहीं रहा है। विंडो प्लस से जूमिंग होता है ना, विंडो प्लस से पूरी स्क्रीन को आप जूम कर सकते हो। मेरा मैग्नीफायर ऑप्शन ऑन हो जाता है। तो इसको हम यहाँ से आए, अब यहाँ पे देखिए आप जो नॉर्मल था इसको हमें करना है ओवरले। तो यहाँ पे आप ओवरले पे आना, टिक करना। अब आप देख सकते हैं आपका जो टेक्स्ट है परफेक्टली एक फायर टाइप का लग रहा है। अब इसको हम जूम आउट कर लेते हैं विंडो माइनस से, नॉर्मल जैसे था वैसे हो गया। अब जो पहले आपकी लेयर थी उस लेयर को आप ऑन कर लेना, तो ये भी लेयर यहाँ पे आपको शो होने लगेगी। इस लेयर को हम यहाँ पे क्या करते हैं, परफेक्टली उसी टेक्स्ट पे लाके करते हैं जो टेक्स्ट था हमारा। इस टेक्स्ट पे हम परफेक्टली यहाँ पे लाएँ। लाने के बाद अब इसी पे आप क्या करना, राइट क्लिक करना। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्लेंडिंग ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आप आना, इसके ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। ठीक है, ऑप्शन होने ओपन होने के बाद आप यहाँ पे चूज करना कलर एक ग्रेडियंट ओवरले, इस पर आप टिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडियंट कलर आप देख सकते हैं फिल होने लगा है। अब यहाँ पे आपको एक ग्रेडियंट दिखेगा कलर का, आप इस पे आना। इस पे आने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा कलर को एडजस्ट करने के लिए। तो हम ये जो वाइट वाला कलर है इस पे टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ पे जो भी फायर टाइप का टेक्स्ट इफेक्ट या लाइटिंग आपको लेनी है, मान लेते हैं इस टाइप का रेड वाले पे क्लिक करते हैं। तो अब देखेंगे आप जो ये टेक्स्ट है नॉर्मल इस टाइप का हो चुका है। आप यहाँ से भी कम ज़्यादा उसको कर सकते हैं कि कितनी ऑपेसिटी भी वो होना चाहिए, और इसके बाद ओके कर दीजिए। और इसकी स्केलिंग वगैरह भी आप अपने हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हैं, कम ज़्यादा, एंड ओके इसको कर लीजिए। तो ये आपका इस टाइप से एक टेक्स्ट बन चुका है जो आपको लगभग इस टाइप से दिखने में लगेगा। और इसकी आप देख सकते हैं इसको, ठीक। और यहाँ से इसको ऑफ कर दीजिए, या इस टेक्स्ट को अपने हिसाब से थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह कर सकते हो जिधर आपको करना है। नहीं करना है तो आप हटा भी सकते हो, आपको जैसे भी सही लगे उस टाइप से कर लेना। तो इस टाइप का हमें इफेक्ट बनाने के लिए हमने आपको और photoshop या कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो इस तरह मैं अपने इस चैनल यानी learn study zero zero one पे लाता रहता हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करना। Thank you. जय हिंद, जय भारत।